नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SAHITya Jyoti में। आज की इस वीडियो में हम लोग महादेवी वर्मा जी द्वारा रचित नीलू नामक पाठ के प्रश्न उत्तर को देखेंगे। इससे पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने नीलू पाठ के सारांश तथा बहुविकल्पी प्रश्नों को देखा था। यदि आपने उसे नहीं देखा है तो अवश्य देख लें ताकि आप उस पाठ के सारांश एवं बहुविकल्पी प्रश्नों को कर सकें। तथा इस वीडियो में हम लोग इस पाठ के लघुत्तरीय प्रश्न, बोधमूलक प्रश्न एवं भाषा बोध के प्रश्न को शुरू करेंगे। तो देरी ना करते हुए पाठ के प्रश्न उत्तर को शुरू करते हैं। सर्वप्रथम लघुत्तरीय प्रश्न देखिए। पहला प्रश्न है, लूसी कौन थी? उत्तर, लूसी अल्सेशियन प्रजाति की एक कुतिया थी। दूसरा प्रश्न है कि उत्तरायण के लोग लूसी से सामान कैसे मंगवाते थे? उत्तर देखिए, उत्तरायण के लोग लूसी के गले में कपड़ा बांधकर उसमें सामान की पर्ची और रुपया बांध देते थे। लूसी दौड़कर दुकान चली जाती थी। दुकानदार पैसा और पर्ची निकालकर मंगाए गए सामान को लूसी के गले में बांध देता था और लूसी सामान लेकर चली जाती थी। तो इस प्रकार जो है वो सामान लोगों तक पहुंच जाता था। तीसरे प्रश्न को देखते हैं, लेखिका को मित्र के आने की सूचना नीलू से कैसे मिलती थी? यानी जब कोई मित्र लेखिका से मिलने आता था तो नीलू से वो सूचना कैसे लेखिका तक पहुंचती थी? उत्तर देखिए, लेखिका के किसी मित्र के आने पर नीलू सदर धीरे धीरे लेखिका के कमरे के दरवाजे पर आकर खड़ा हो इसी से खड़ा हो जाता था। इसी से लेखिका को किसी मित्र के आने की सूचना प्राप्त हो जाती थी। यानी नीलू जो था, नीलू जो थी वो धीरे धीरे जाकर वहां पर खड़ी हो जाती थी। लेखिका को समझ में आ जाता था कि अवश्य कोई ना कोई उनसे मिलने आया है। चौथे प्रश्न को देखते हैं, नीलू अकेले कैसे रह गया? उत्तर देखिए, नीलू को कुत्ते में केवल कजली के नजदीक रहना भाता था, लेकिन कजली और बादल एक दूसरे से एक क्षण के लिए भी अलग नहीं रह सकते थे। इस कारण नीलू अकेला ही रह गया। पांचवा नंबर प्रश्न, अल्सेशियन और भूटिया कुत्तों के स्वभाव में क्या अंतर होता है? तो आपको पता है कि नीलू की जो माँ थी लूसी, वो अल्सेशियन प्रजाति की थी और उसके जो पिता थे वो भूटिया प्रजाति के थे। तो इसी कारण यह प्रश्न आया है कि दोनों के स्वभाव में क्या अंतर है। उत्तर देखिए, अल्सेशियन कुत्ते हिंसक और क्रोधी होते हैं, जबकि भूटिया कुत्ते जो होते हैं वो आखेट प्रिय, आखेट प्रिय का मतलब होता है शिकार करना, उन्हें शिकार करना ज्यादा अच्छा लगता है। छठे नंबर प्रश्न को देखते हैं, गोरैया अपना घोंसला कहाँ बना लेते थे? उत्तर देखिए, गोरैया अपना घोंसला रोशनदानों पर बना लेते थे। सातवां नंबर प्रश्न, नीलू की मृत्यु क्या सामान्य कुत्तों की भांति हुई? उत्तर देखिए, नहीं, नीलू की मृत्यु सामान्य कुत्तों की भांति नहीं हुई। उसने मृत्यु का भी सामना बड़े ही शांत और निर्लिप्त भाव से किया था, यानी कि बड़े ही शांति से उसकी मृत्यु हुई थी। चलिए बोधमूलक प्रश्नों को देखते हैं। सर्वप्रथम पहला जो प्रश्न है कि लूसी की रूपाकृति का वर्णन करें, ठीक है। सबसे पहले हमें रूसी की, लूसी की रूपाकृति का वर्णन करना है। तो लूसी की जो रूपाकृति थी वह, उसकी विशेषता जो थी वो राजसी थी। वह हिरणी के समान हरहरी थी। उसका शरीर एकदम सांचे में ढला हुआ था, जिसमें रत्ती भर भी अतिरिक्त मांस नहीं था, यानी बहुत ही पतली थी। उसके रोम भूरे रंग के थे जो ऊपर से काले रंग का आभास देते थे। की छोटी काली आंखें उसकी चतुराई का परिचय दे रही थी। उसके कान खड़े और सजग थे। उसकी पूंछ रोएदार थी तथा उसकी पिछली टांगों के टखने को स्पर्श कर रही थी। कुल मिलाकर उसकी आकृति सामान्य कुत्तों से भिन्न थी। यहाँ पर लूसी के रूपाकृति का वर्णन किया गया है। दूसरा प्रश्न देखिए, लूसी का स्वभाव स्वच्छंद सहचरी यानी कि स्वच्छंद विचरण करने वाली, स्वच्छंद घूमने वाली के समान क्यों था? उत्तर देखिए, लूसी अल्सेशियन प्रजाति की कुतिया थी। उस प्रजाति का कुत्ता केवल एक ही स्वामी को स्वीकार करता है, ये खासियत है उन लोगों की। लेकिन कभी-कभी परिवेश और परिस्थिति सही ना हो तो उसमें क्या होता है, उसे एक ही व्यक्ति का यदि स्वामित्व भी प्राप्त ना हो, यदि यानी एक व्यक्ति उसका मालिक ना बने, तो ऐसे समय में वह सबके साथ स्वतंत्र, स्वच्छंद और सहचर हो जाती है, यानी सबसे घुल मिल कर रहती है। लूसी के साथ भी यही हुआ था, उसे कभी एक स्वामी ना मिल सका, अतः वह उत्तरायण के सभी लोगों के साथ घुल मिलकर गई थी और स्वच्छंद होकर सबके अनुरोध को स्वीकार करने लगी थी, यानी जो कोई भी उसे जो कार्य देता था उसे वह करने लगी थी। आगे देखिए तीसरा नंबर प्रश्न, नीलू ने खरगोशों की प्राण की रक्षा किस प्रकार की? उत्तर देखिए, एक बार लेखिका के द्वारा पाले गए खरगोश वहीं कंपाउंड में एक सुरंग खोदकर दूसरे कंपाउंड से बाहर निकल गए। उस दूसरा कंपाउंड खुला था, यहाँ दूसरा जो दूसरा कंपाउंड था वह खुला था। जैसे ही सुरंग से खरगोश बाहर निकलते वहां खड़ा एक जंगली बिल्ला उन पर हमला करके उन्हें घायल कर देता। नीलू को इसकी भनक लग गई और वह दीवार लांघ कर दूसरे कंपाउंड में घुस गया एवं बिल्ले को भगाया। लेकिन सुरंग के अंदर के खरगोशों को बाहर के खतरे का एहसास नहीं था, अतः उन्हें सुरंग से बाहर निकलने से रोकने के लिए नीलू रात भर सर्दी में वहीं खड़ा रहा और खरगोशों के प्राण की रक्षा हो पाई। तो इस प्रकार नीलू ने जो है खरगोशों के प्राणों की रक्षा की।
आगे के प्रश्न को देखिए, नीलू के स्वभावगत विशेषता का वर्णन कीजिए। यहाँ पर हमें उसके स्वभाव का वर्णन करना है। तो नीलू जो था वो स्वभाव से बहुत ही स्वाभिमानी, स्वामी के प्रति कर्तव्यनिष्ठ, शांत और परोपकारी, लेखिका से स्नेहयुक्त था। लेखिका के अनुसार उसमें इतना दर्प था कि वह अपना प्रिय से प्रिय खाद्य भी अवज्ञा के साथ, यानी अगर यदि उसे फेंक कर दिया जाए तो उसे खाने से वो इनकार कर देता था। अपने स्वामी के प्रति उसे इतना गहरा लगाव था कि लेखिका के अस्पताल में भर्ती होने पर वह उसे खाना पीना छोड़ दिया। इसके अलावा लेखिका के प्रत्येक कार्य में वह जो है उनकी सहायता किया करता था। तो ये नीलू की जो है कर्तव्य निष्ठा को दर्शाती है। ये उसके स्वभाव की प्रमुख विशेषता है। अब देखिए यहाँ पर पांचवा प्रश्न, लेखिका का नीलू प्रेम अपने शब्दों में लिखिए, यानी लेखिका नीलू को कितना प्रेम करती थी उसके बारे में बताने को कहा गया है। तो देखिए, लेखिका नीलू को बहुत ही प्रेम करती थी, उनके भीतर उसके प्रति गहरी आत्मीयता थी, यानी प्रेम का भाव था। नीलू के माँ की मृत्यु के बाद उसे अपने साथ प्रयाग ले आई और उसका पालन पोषण लेखिका ने ही किया था। वह उसकी हर गतिविधि को आसानी से समझ लेती थी। लेखिका को नीलू के दर्प और स्वाभिमान के प्रति सम्मान की भावना थी। रुष्ट होने पर उसे मनाने का उपक्रम, यानी जब नीलू रुष्ट हो जाती थी तो लेखिका उसे स्वयं मनाने का भी प्रयास करती थी। हर वक्त अपने साथ पाकर उन्हें नीलू के रूप में एक सहयोगी की अनुभूति होती थी। हमेशा नीलू उनके साथ रहती थी तो उन्हें लगता था कि कोई सहयोगी उनके साथ है, और वे इस जीत को कभी टालती भी नहीं थी, हमेशा नीलू को अपने साथ ही रखती थी। छठा प्रश्न, लूसी के अभाव में, यानी जब लूसी की मृत्यु हो जाती है तो नीलू का पालन पोषण कैसे हुआ, ये बताना है। उत्तर देखिए, जब नीलू की उम्र मात्र चार या पांच दिन की रही होगी, उसी समय उसकी मां लूसी की मृत्यु हो गई। इसके बाद लेखिका ने चूर्ण दूध यानी कि पाउडर दूध को घोलकर नीलू को पिलाना शुरू किया। उसे रजाई में रखा गया, लेकिन जब उसे अपने माँ की पेट की गर्मी नहीं मिली, फिर उसे कोमल ऊन और अधबुने स्वेटर की डलिया में रखा गया, जहां उसे पर्याप्त गर्मी मिल सके। इसके बाद लेखिका उसे अपने साथ प्रयाग वाले घर में ले आई। वहीं उन्होंने बड़ी आत्मीयता के साथ उसका पालन पोषण किया। आइए यहाँ पर कुछ पंक्ति दी गई है, तो क्या है पंक्ति देखते हैं हम लोग। जीवन के समान ही उसकी मृत्यु भी दैन्य रहित थी। ये पाठ से आपको पंक्ति उठाकर दी गई है, इसका हमें आशय स्पष्ट करना है, यानी कि भाव स्पष्ट। देखिए, नीलू का स्वभाव जो था वो अन्य कुत्तों से भिन्न था। उसमें एक दर्प, अभिमान की भावना थी, स्वाभिमान की भावना थी और बहुत ही वह कर्तव्यनिष्ठ थी। और कभी-कभी उसने स्वामी की चाटुकार, उसने कभी भी स्वामी की चाटुकारिता नहीं की, यानी कि तलवे नहीं चाटे। अपमान और डांटने पर वह नाराज होना भी जानती थी। अर्थात नीलू ने कभी दूसरों पर आश्रित मानकर दीनता प्रकट नहीं की।
उसका पूरा जीवन जो था वो स्वाभिमान, कर्तव्य के भावना के साथ गुजरा था। इसके साथ ही उसकी मृत्यु में भी दर्प और स्थिरता थी। उसे अंत में किसी तरह का रोग नहीं हुआ और ना ही जीवनी, जीवन के जो आखिरी पल में थी वह तड़पी थी या सिसकी थी या दैन्य भाव हुआ हो, ऐसा कुछ नहीं था। इसलिए वो मरा जैसे जीवन के प्रति उसका कोई मोह ही ना हो, बल्कि स्थिरता के साथ उसकी मृत्यु हुई। तो ये इस पंक्ति का आशा है। इसमें जो पंक्ति पूछी गई है कि जीवन के समान ही उसकी मृत्यु भी दैन्य से रहित थी। तो इसके बारे में बतलाया गया है कि उसका जो स्वभाव था वो बहुत ही शांत था, स्थिर था और उसकी मृत्यु भी बिल्कुल ऐसे ही स्थिर हुई। आइए आठवें नंबर प्रश्न को देखते हैं। एक व्यक्ति का स्वामित्व उसे सुलभ नहीं होता तो वह सबके साथ सहचर जैसा आचरण करने लगता है। आशय स्पष्ट करें। ये भी पंक्ति है, इसका भाव स्पष्ट करना है तो देखिए, लूसी अल्सेशियन प्रजाति की कुतिया थी। उस प्रजाति का कुत्ता केवल एक ही स्वामी को स्वीकार करता है, लेकिन कभी-कभी परिवेश और परिस्थिति नहीं होती कि उसे एक व्यक्ति का स्वामित्व प्राप्त हो सके, तो ऐसी स्थिति में, ऐसे समय में वह सबके साथ स्वतंत्र, स्वच्छंद और सहचर का व्यवहार करने लगती। लूसी के साथ भी यही हुआ, उसे कभी भी एक स्वामी नहीं मिल सका, अतः वह उत्तरायण के लोगों के साथ घुल मिल गई और स्वच्छंद होकर सबके अनुरोध को स्वीकार करने लगी। तो यह बतलाया गया है कि यदि अल्सेशियन प्रजाति के कुत्तों को कोई एक मालिक नहीं मिलता है तो वह सभी के साथ स्वच्छंद होकर रहती है, उनके अनुरोधों को, आज्ञाओं को मानती है। आइए इसके बाद भाषा बोध के प्रश्न को देखते हैं। तो सर्वप्रथम इसमें देखिए हमें संधि विच्छेद करने को दिया गया है कि निम्नलिखित शब्दों का संधि विच्छेद कर संधि का नाम बताएं। तो पहला शब्द देखिए हमारा है उत्तरायण, इसका हम संधि विच्छेद करेंगे, उत्तर प्लस आयन, कौन सी संधि होगी? स्वर संधि, स्वर संधि, ठीक है। दूसरा जो शब्द है वो है हमारा कालांतर, ठीक है। दूसरा शब्द जो है वो है हमारा कालांतर, तो इसका होगा काल प्लस अंतर स्वर संधि। जी। तीसरा शब्द है स्वभाव, इसका आपका होगा सु प्लस भाव, कौन सी संधि? स्वर संधि। देखिए ये केवल पाठ से संबंधित जो व्याकरण है उसे बताया जा रहा है, इसमें व्याकरण के नियमों को जानना बहुत आवश्यक है, जिसके लिए हम अलग से व्याकरण की कक्षा अवश्य करेंगे, परंतु यहाँ पर केवल पाठ से संबंधित जो है हम लोग वो व्याकरण कर रहे हैं। ठीक है? तो।
कोहराच्छन, कोहराच्छन शब्द है तो इसका होगा कोहरा प्लस आच्छन्न, और यहाँ पर भी आपका स्वर संधि। इन सारे शब्दों में स्वर संधि ही है। और इसके बाद आपका शब्द है प्रतीक्षा। तो प्रतीक्षा शब्द का क्या होगा? यहाँ पर नहीं होगा। प्रतीक्षा, प्रतीक्षा का प्रति प्लस इच्छा, कौन सा संधि? स्वर संधि। ठीक है। इसके बाद देखिए निम्नलिखित शब्दों से मूल शब्द और उपसर्ग अलग किए जाए, यानी कि आपको इसमें से उपसर्ग को अलग करना है। उपसर्ग जो आगे लगता है वह उपसर्ग होता है, ठीक है, आपको पता ही होगा, तो मैं इसे बताती हूँ। तो इसको कैसे अलग करेंगे? परिस्थिति का परि प्लस मूल शब्द क्या है? स्थिति। ठीक है, कर दे स्थिति। आचरण का आ प्लस चरण, चरण जो है वो इसमें मूल शब्द है। ये ये जो है आगे वाले जो शब्द हैं ये है आपका उपसर्ग और ये जो है आपका है वो है मूल शब्द। ठीक है, सकुशल में स प्लस कुशल, प्लस कुशल नहीं, यहाँ पे माफ कीजिएगा प्लस नहीं होगा, यहाँ पे हम बता रहे हैं उपसर्ग और यहाँ पर हम बता रहे हैं मूल शब्द। तो ये हमारा उपसर्ग है परि और हमारा मूल शब्द है स्थिति। ठीक इसी तरीके से आचरण में आ जो है वो है हमारा उपसर्ग और चरण जो है वो है मूल शब्द। सकुशल में स हमारा उपसर्ग है और कुशल जो है वो हमारा मूल शब्द है। इसी तरीके से सुडोल में सु जो है वो हमारा उपसर्ग है एवं डोल जो है वो हमारा मूल शब्द है। निर्लिप्त में निह और लिप्त, ठीक है। सतर्क में स और हमारा मूल शब्द क्या है? तर्क। ध्यान रखिएगा इधर वाले जो हैं वो आपके, इधर वाले जो हैं वो आपका उपसर्ग है और इधर वाले आपका मूल शब्द है। ठीक, आइए आगे देखते हैं। क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द को क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे नीलू धीरे धीरे खरगोश के पास गया, तो यहाँ पर जो शब्द है धीरे धीरे वो हमारा क्या है? क्रिया विशेषण है। इसी तरीके से ऐसे कुछ क्रिया विशेषण को चुनिए, यानी कि आप इस पाठ से संबंधित कुछ आपको इसी तरह के क्रिया विशेषण को बतलाना है। ठीक है, तो आप इसी तरह के शब्द जैसे कि आ, किसी किसी, इसके अलावा आ, कुछ, आगे पीछे, इसके अलावा प्रायः और कुछ शब्द जैसे ऊपर, प्रत्येक, इसके अलावा आप कई कई लिख सकते हैं। ये इस पाठ में आए हुए कुछ क्रिया विशेषण है, और भी हैं, आप चाहे तो उसे स्वयं भी ढूंढ कर लिख सकते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ बता दिया। इसके अलावा देखिए चौथा नंबर प्रश्न जो है कि निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग करो। तो यहाँ पर इन मुहावरों के अर्थ लिखने हैं और उनका वाक्य प्रयोग करना है। तो पहला शब्द है कुत्ते की मौत मरना। तो देखिए इसका अर्थ जो है वो है बुरी तरह मरना, बुरी तरह मरना। का वाक्य हम प्रयोग क्या कर सकते हैं? अपने पाप कर्मों के कारण, अपने पाप कर्मों कर्मों के कारण वह कुत्ते की मौत मरा। आप दूसरा वाक्य भी बना सकते हैं, ठीक है, जो आपको सही लगे, उचित लगे और जो आपके लिए सरल हो। इसी तरीके से उत्तरायण होना का अर्थ होता है विकास करना। पहले आपको अर्थ बताना है मुहावरों का, फिर वाक्य प्रयोग करना है। मोहन ने नौकरी पाकर, ने नौकरी पाकर उत्तरायण की दिशा, उत्तरायण की दिशा प्राप्त कर ली, यानी विकास की दिशा प्राप्त कर ली, ठीक है। इसी तरीके से तीसरा जो हमारा है वो है अवज्ञा करना, यानी कि आज्ञा ना मानना, मानना ना, ठीक है, तो ठीक कर लीजिएगा, मानना। और इसका अर्थ क्या हो, वाक्य क्या बनाएंगे? राकेश ने अपने शिक्षकों की अवज्ञा की, ठीक है। यहाँ पर कुछ मुहावरे दिए गए थे, उन मुहावरों के अर्थ को बताना था जो हमने बता लिया, साथ ही साथ ये वाक्य को भी प्रयोग करना था जिसका हम लोगों ने कर लिया। आप यदि चाहें तो अन्य भी वाक्य प्रयोग कर सकते हैं अपनी सुविधा के अनुसार, ठीक है। तो इसी के साथ यह जो पाठ है वो समाप्त हो रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि इस पाठ से संबंधित दो वीडियो बनाए गए हैं। पहले वीडियो में हम लोगों ने पाठ के सारांश एवं बहुविकल्पी प्रश्नों को देखा है, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के साथ दे दूंगी। और इस वीडियो में हम लोगों ने, आपने देखा ही कि हम लोगों ने लघुत्तरीय प्रश्न, बोधमूलक प्रश्न एवं भाषा बोध के प्रश्नों को देखा है। तो यदि आप इन दोनों वीडियो को एक साथ देखेंगे तो निश्चित तौर पर आपका यह जो पाठ है वो पूरा हो जाएगा। आशा है कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, आपके लिए लाभदायक होगी, ज्ञानवर्धक होगी, बहुत ही उपयोगी होगी। तो यदि आपके लिए उपयोगी हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि इसी तरह की और भी अधिक पाठों को हम आपके सामने ला सकें। के साथ धन्यवाद।